मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? जी बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2025 में kamika ekadashi kab hai, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और एकादशी तिथि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में कामिका एकादशी व्रत को बहुत ही महत्वपूर्ण व्रत माना गया है। सावन मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को कामिका एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस व्रत को करने से हजार गौदान के समान पुण्य फल प्राप्त होता है और जीवन में सुख समृद्धि आती है और पूर्व जन्म की सभी बाधाएं दूर होती हैं और साथ ही इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य के सभी बुरे कर्म दूर हो जाते हैं और मरणोपरांत मोक्ष की प्राप्ति होती है। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं। कामिका एकादशी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प ले और भगवान विष्णु की पूजा प्रारंभ करें। पूजा में भगवान विष्णु को फल, फूल, तिल, दूध, पंचामृत आदि अर्पित करें। इसके बाद व्रत वाले दिन भगवान विष्णु के नाम का स्मरण करें एवं भजन कीर्तन करें। फिर भगवान विष्णु के सहस्त्र नाम का पाठ करें। एकादशी के अगले दिन यानी द्वादशी को ब्राह्मण को भोजन और दान दक्षिणा देकर विदा करें। इसके पश्चात ही भोजन ग्रहण करें। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में कामिका एकादशी 21 जुलाई दिन सोमवार को मनाई जाएगी। व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 22 जुलाई 2025 को सुबह पाँच बजकर छब्बीस मिनट से लेकर सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 20 जुलाई 2025 को दोपहर बारह बजकर बारह मिनट पर। एकादशी तिथि समाप्त होगी 21 जुलाई 2025 को सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट पर।